हेलो फ्रेंड्स, मैं रुपेश पटेल। दोस्तों, आज के समय में तनाव, चिंता, हताशा, भय, depression, फ्रस्ट्रेशन ऐसी समस्याएं बहुत बढ़ चुकी हैं। इस तरह की मानसिक समस्याओं से बाहर निकलने के लिए हमारे अंदर पावर होना चाहिए। हमारे अंदर पावर का संचार करना है, हमारे अंदर ऊर्जा का संचार करना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें किसी भी परिस्थिति के लिए हमें खुद को तैयार रखना है, हमें प्रिपरेशन करना है। चाहे ज़िंदगी में कोई भी परिस्थिति आ जाए, चाहे कोई भी हालात खड़े हो जाए, हमको वो हालात को झेलने के लिए तैयार रहना है। दोस्तों, आज के समय में सबसे बड़ी समस्या ये है कि लोग समस्याओं के लिए तैयार नहीं हैं, प्रॉब्लम्स झेलने के लिए तैयार नहीं हैं, उसने उसका कोई प्रिपरेशन ही नहीं किया है। और इसलिए जब कोई समस्या खड़ी होती है, जब कोई प्रॉब्लम आता है, तो लोग टूट जाते हैं, हताश हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं। लेकिन जिसने प्रिपरेशन किया हुआ है, जो लोग कोई भी स्थिति के लिए तैयार हैं, अपने आप को इसके काबिल बनाया है, वो व्यक्ति कोई भी समस्या में टूटते नहीं हैं, वो हालात का सामना कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हर व्यक्ति को ये एक ही बात बताता हूँ कि अपने आप को कोई भी समस्या के लिए, कोई भी हालात के लिए तैयार रखिए। जिंदगी में हमेशा सही होगा, बिल्कुल ठीक होगा, ऐसा नहीं है। कदम कदम पर समस्याएं हैं, कदम कदम पर विरोध है, ऐसा होने ही वाला है। हम कई बार असफल होने ही वाले हैं। लोग हमारा विरोध करेंगे, हमारा अपमान करेंगे, हमसे बदतमीजी करेंगे, हमसे धोखेबाजी करेंगे, और ऐसा होता रहता है। और ऐसी स्थिति के लिए हमें तैयार रहना है। हमें कोई भी स्थिति के लिए अपने आप को तैयार रखना है। जिंदगी में चाहे कोई भी स्थिति खड़ी हो जाए, चाहे कोई भी समस्या खड़ी हो जाए, चाहे समस्याओं का बवंडर आ जाए, हमें उसको झेलने के लिए तैयार रहना है। दोस्तों, सारी दुनिया में भूकंप आ जाए, सारी दुनिया में आग लग जाए, सुनामी आ जाए, हमारा सब कुछ खत्म हो जाए, हमारा सब कुछ लुट जाए, परिवार बर्बाद हो जाए, पैसा खत्म हो जाए, तो भी हिम्मत नहीं हारना है, डट के मुकाबला करना है। इस स्थिति में भी अपने आप को बिंदास रखना है। हाँ, कुछ देर के लिए हम निराश हो सकते हैं, हम दुखी हो सकते हैं, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, ऐसा होता है। लेकिन हमें ज्यादा देर इस स्थिति में नहीं रहना है, हमें जल्द से जल्द इस स्थिति से बाहर आना है। और ऐसा करने के लिए हमारे अंदर पावर होना ही चाहिए।
दोस्तों, हमारे अंदर पावर कैसे पैदा करना है वो मैंने आपको बताया है। आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, हर रोज कीजिए, हर रोज अपने आप को पावरफुल बनाते जाइए। वही अल्टीमेट रास्ता है हमारी सारी समस्याओं से निजात पाने का, और आपको ये करना ही होगा। दोस्तों, एक और समस्या है डर की। लोग डरे हुए हैं, ऐसा हो गया तो, वैसा हो गया तो, ऐसा नहीं हुआ तो, ये सब लुट गया तो, ये सब चला गया तो। अरे दोस्तों, क्या चला जाएगा? दोस्तों, कोई भी स्थिति में डरना नहीं है, किसी से भी नहीं डरना है, कोई भी सरकारी अधिकारी से नहीं, कोई भी मिनिस्टर से नहीं, किसी भी व्यक्ति से नहीं डरना है। चाहे जिसको जो करना है वो कर ले, जिसको जो उखाड़ना है उखाड़ ले, हम इसके सामने खड़े हैं, जिसको जो करना है कर ले, हमें कोई डर नहीं है, हम बिंदास खड़े हैं। मारना है तो मार ले, फांसी पे लटका देना तो लटका दे, काट देना है तो काट दे, हम वैसे ही खड़े हैं। जिसको जो करना है कर ले, जिसको जो उखाड़ना है उखाड़ ले। दोस्तों, इसी तरह से पेश आओ, डर डर के जिंदगियां नहीं जी सकते। हमें किसी से डरना नहीं है, डर की कोई वजह नहीं हो सकती। हम जो है, हम ही ताकत है, हम ही पावर है, हम ही सुप्रीम पावर है। हमसे जमाना है, जमाने से हम नहीं है। दोस्तों, मजबूत बन के जीना है, स्ट्रांग बन के जीना है, कोई भी स्थिति में हिम्मत नहीं हारना है। वो अपने आप को हर रोज याद दिलाते रहना है, हर रोज याद दिलाते रहना है कि मैं कौन हूं। दोस्तों, आपको ऐसा करके दिखाना होगा और आप ऐसा कर सकते हैं। मुझे विश्वास है आपकी शक्तियों पर, मुझे विश्वास है ईश्वर की शक्ति पर, इसलिए आप कर पाएंगे और आपको ये करना ही होगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, इस वीडियो से आपकी फीलिंग बदलती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। ये वीडियो अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को और पावरफुल बनाने के लिए और स्ट्रांग बनाने के लिए और मोटिवेट करने के लिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। जो लोग पूरे दिन रोते रहते हैं, शिकायत करते रहते हैं, ऐसे लोगों को खास ये वीडियो शेयर कीजिए। उसको एहसास कराइए कि रोने धोने से कुछ नहीं होने वाला है, लड़ना पड़ेगा, फाइटर बनना पड़ेगा, फाइट करनी पड़ेगी, तब हम जिंदगी में कुछ अचीवमेंट कर पाएंगे, हम हमारी मनपसंद जिंदगी बना पाएंगे। Thank you, all the best.